यूपे के सीतापूर कुतवाली महमूदाबाद सुंबार की शाम को रहस्माई तरीके से इफ तीन बच्चे लापता हो गए जिसकी सुचना बच्चों के परिज्रन ने स्थानिय पुलिस को दी पुलिस मामले की चानबिन में जुट गई थी जिसके बार दूसरे जनपत में पंचे बरामत भी पाये गए मगर बच्चों के गायब होने के कारण का पता नहीं चल पाया रात जानकारी के अनुसार चीनी मिल कॉलनी निवासी अनुज भारती 14 वर्ष 9 राखुल भारती कक्षा 5 प्रदीप यादव कक्षा 10 के शात्र हैं जो नीजे विद्यालों में पढ़ते हैं जो कि सुंबार की शाम को ही लापता हो गए जब रात तक घर नहीं लोटे तो परिजनों ने उनकी तलाश शुरू करती पताया जा रहा है कि तीनों बच्चों की रिल्वे स्टेशन के पास एक दुकान में लगे कैमरे की CCTV फुटेज में साइकल से जाते हुए देखे गए परिजनों ने CCTV फुटेज को लेकर पुलिस को दे दी गई जहांपर परिजनों की तोरीर पर पुलिस ने गुंशूदगी की रिपोर्ट दर्ज कर मामले की चानबीन में जुट गई वैंडिशनल एसपी महिंद्र पृताप ने बताई कि बच्चे पहले बरेली में पता चला जिसके बाद लखीमपूर खिरी में बच्चों के परिजनों को सूचना दी गई फुलिस भी मौके पर पहुँच गई और बच्चे बरामद हो चुके हैं बच्चे को लाया जा रहा है बच्चे की उम्र क्या होगी लगवाद इस चौदा साल के है लड़ी का हमारा तो कहीं पता चला बच्चे का कोई आपने अप्लिकेशन देगी पता नहीं चला आई तक एवरा तक सूचना दी पुलिस को हां राते में हो गया था बच्चे गायब हुए क्या है पूरा मामिया सब्सक्राइब यह तीन बच्चे कल गायब हुए थे महमुदाबाद से चौदा पर नरह साल की एस ग्रूप के हैं और यह साइकल से घर से निकले थे और फिर बाद में इनका एक लोकेशन ट्रेस हुआ बरेली बरेली में वहां जब से घर एक ठाना है वहां से भी यहां पर काल आई तीन के वहरवालों के पास के बच्चे यहां पर बोटन हो गाया पर काम लग रहे हैं पिर जब उनको ट्रेस किया गया सफ़तर बच्चे वहां से निकल गए और फिर वो ट्रेंट पकड़कर के आज अ बच्चे दिलिगा है